नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। आज दिल्ली की अदालत से देश के गद्दारों को दो दो झटके मिले हैं और तो और एक और मिस्ट्री सामने आई है। ये टूल किट का एक दूसरा कोई वर्जन था जो ये Disha Ravi और ये तमाम खालिस्तानी और पाकिस्तानी एजेंट्स उसको लागू करने वाले थे, लेकिन ये प्लान फेल हो गया। उसकी भी डिटेल मैं आगे दूंगा। और तीसरी खबर जो गाजीपुर के मरे हुए KisanAndolan की जगह से आ रही है कि यहाँ राकेश टिकैत की हालत वो खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे जैसी हो गई है। अब पता नहीं वो क्यों देश को, सरकार को, हिंदुस्तान के उन तमाम मिडिल क्लास को धमकी दे रहे हैं और दिल्ली वालों को बता रहे हैं कि इस बार हम ट्रैक्टर से नहीं बल्कि अपने औजारों के साथ आएंगे। तो इस धमकी का मायने क्या है, इसे भी समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन बात सबसे पहले करते हैं जो दिल्ली के अदालतों से दो दो झटके मिले हैं इस गद्दार गैंग को। पहला झटका तब लगा जब दिल्ली कोर्ट में उस अपील के ऊपर फैसला आया जिसमें Disha Ravi ने ये गुहार लगाई थी कि मीडिया उनके साथ अच्छा बर्ताव नहीं कर रहा, उनके पर्सनल इंफॉर्मेशंस को लीक कर किया जा रहा है, उनके इमेज को खराब किया जा रहा है। मैं तो भोली भाली इक्कीस साल की बच्ची हूं, लेकिन ये लोग मेरे व्हाट्सएप चैट को सार्वजनिक कर दे रहे हैं। और इस अपील में यह भी कहा गया था कि ये दिल्ली पुलिस जो है वो prejudicial प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है और उसमें बहुत सारे ऐसी जानकारियों को वो सार्वजनिक कर दे रही है, उससे मेरा ह्यूमन राइट्स जो उसकी उसका हनन हो रहा है। कोर्ट में बाकायदा इस पे इसे पेश किया गया, दोनों तरफ से दलीलें दी गई। दिल्ली पुलिस ने साफ-साफ कहा कि वो रेगुलर लीगल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है और इसमें कोई भी ऐसा, ऐसी बात वो नहीं कर रहे हैं जिससे इसकी किसी अधिकार का हनन हो रहा हो या किसी फंडामेंटल राइट्स के ऊपर कोई सवाल उठ रहा हो। तो ये मसला तो वहीं पे खत्म हुआ। कोर्ट ने कहा कि भाई बाप की बात बिल्कुल सही है। कोर्ट ने यह भी कहा कि ये जो देशद्रोह का मामला है, देश के खिलाफ साजिश रचने का और जो पर्सनल लिबर्टी है, इसके बीच में भी बैलेंस बनाना, बनाने की जरूरत है और इसलिए इस मसले को सत्रह मार्च तक के लिए टाल दिया। और दिल्ली पुलिस से यह कहा गया कि आप जो काम कर रहे हैं लीगल तरीके से, आप उस तरीके से आप काम करते रहें। और प्रेस से यह भी गुजारिश की गई कि इसको सेंसेशनलाइज ना करें, लेकिन ये तो आपका काम है, आपको रोका नहीं जा सकता है। अब आप देखिए इन लोगों के दोगलेपन को, इन्हें बोलने की आज़ादी चाहिए, आज़ादी ऐसी चाहिए कि हिंदुस्तान के खिलाफ, प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ ये न्यूयॉर्क में फुल पेज का एड छपवा रहे हैं और ये कह रहे हैं कि वहां पे कोई बोलने की आज़ादी नहीं है, और आप हिंदुस्तान के अंदर उसी अधिकार के तहत पुलिस के ऊपर, मीडिया के ऊपर उसकी बोलती बंद कराने की आप हिमाकत करती हैं। मतलब आप समझिए आप कहां खड़ी हैं। ये देश के गद्दार, ये जो लुटियन गैंग है, ये टुकड़े टुकड़े गैंग वामपंथियों का है, ये किस जगह पे खड़ा है ये पता ही नहीं चलता। ये इस तरह के तरह के गिरगिट हैं जो रंग बदलने में इन्हें जरा सा भी वक्त नहीं लगता। तो आज एक बड़ा झटका लगा और लगना भी चाहिए, क्योंकि दुनिया को, देश को ये पता होना चाहिए कि ये climate एक्टिविज्म के नाम पे, ये KisanAndolan के नाम पे, ये बोलने की आज़ादी के नाम पे, डेमोक्रेसी के नाम पे इन लोगों ने देश के खिलाफ षड्यंत्र रचा है। ये पाकिस्तानी और खालिस्तानी दलाल बनकर हिंदुस्तान में रह के हिंदुस्तान को तोड़ने की साजिश ये लोग करते आ रहे हैं और इसलिए इनके ऊपर कोई रहम दिखाने की कोई आवश्यकता नहीं है। दूसरा झटका एक और लगा जब फिर से दिल्ली पुलिस Disha Ravi के रिमांड को लेने गई। तीन दिन के लिए आगे बढ़ा दिया गया है। तीन दिन तक अब फिर पुलिस हिरासत में, जुडिशल कस्टडी में रहेगी और जो इनका एक पार्टनर है शांतनु, उसको भी नोटिस भेजा गया है कि 22 तारीख को आप आएं और बाकी 22 तारीख को आप दिल्ली पुलिस के सामने प्रस्तुत हो, इन्वेस्टिगेशन में आप आकर के पार्टिसिपेट करें। तो 22 तारीख तक अब इन लोगों से पूछताछ होगी। और एक जो आज कोर्ट में बात कही गई दिल्ली पुलिस की तरफ से, वो ये कि ये सवाल का जवाब ही नहीं दे रही। ये Disha Ravi ये रोने का नाटक करती है, कोई सवाल पूछा जाए तो उसका जवाब नहीं देती है। ये 21 साल की ये जो ये जो पूरा एक क्रिएट किया गया, जो पहले जो नैरेटिव क्रिएट होता है ना देश के अंदर में, ये खालिस्तानी तलवारबाज, ये तिरंगा के अपमान करने वाले को सारे लोग, ये जो लुटियन गैंग है अन्नदाता, तो पता नहीं क्या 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 कह रहे थे। अब इस लड़की को, ये लड़की पकड़ी गई है रंगे हाथ, तो इसे 21 साल की बच्ची कही जा रही है और 21 साल की ये बच्ची इतनी शातिर है कि पुलिस के किसी सवाल का जवाब ही नहीं दे रही। और दिल्ली पुलिस ने यह भी कहा कि ये सच बता ही नहीं रही है, इनसे कोई सवाल पूछा जाता है तो ये रोने का नाटक करती है। और सच दिल्ली पुलिस के पास तो इसके खिलाफ सबूतों का भंडार है। ये अभी 21 साल की बच्ची होने का नाटक कर रही है। दरअसल ये पाकि जो खालिस्तानी एजेंट है मो धारीवाल, उसके द्वारा क्रिएटेड वो ऑर्गेनाइजेशन पोएटिक जस्टिस फाउंडेशन का ये ईमेल खुद चला रही थी। अब आप देखिए, खालिस्तानी संगठन का ईमेल का पूरा पासवर्ड, टूल किट का पूरा पासवर्ड उसका एडिटिंग से लेकर के क्रिएटर से लेकर के सारा अधिकार इसके पास, ये सब इसके लैपटॉप, लैपटॉप से मिल रहे हैं। कोई ऐसा तो नहीं है कि भाई ये किसी ने क्रिएट कर दिया। ये सारी चीजें अपने आप प्रूफ हो जाएंगी क्योंकि इसमें कोई बचने की कोई गुंजाइश नहीं है। और अब जो एक और पता चल रहा है कि इस Disha Ravi और ये निकिता और ये, आ, शांतनु किस तरह से इन लोगों ने एक और टूल किट के का एक निर्माण किया था। एक और टूल किट था जिसमें वायलेंस वायलेंस को लेकर के एक और साजिश थी टूल किट के जरिए, और जिसे ये लोग इंप्लीमेंट नहीं कर सके। जो खबर आई हो जरा सुनिए। Delhi police uncover details of another toolkit in which UK based Marina Patterson also contributed along with Nikita Jacob and Shantanu. Two new names have been identified in the controversial toolkit case related to farmer protest. ये दो नाम हैं, Thilaka and US based Marina Patterson. अब आप बताइए, एक और टूल किट क्रिएट हुआ था और इस टूल किट में क्या था? Marina Patterson, who is part of the UK based Extinction Rebellion, along with Nikita and Shantanu, drafted the toolkit which includes reports like large number of farmer casualties, tear gas used against the protesters, along with police atrocities which were to be shown in the future. It was called solidarity with Indian farmers. मतलब आप बताइए, अभी 26 जनवरी को तो कुछ हुआ नहीं था, लेकिन इस टूल किट में वो सारे सामान, वो मटेरियल तैयार कर दिए गए थे कि किस तरीके से किसानों के ऊपर गोलियां चलाई जा रही हैं, कितने लोगों को मारा जा रहा है। और इस टूल किट का जो नाम था वो तो सॉलिडारिटी विद इंडियन फार्मर्स, और पहले से ही ये सारा इंतजाम कर लिया गया था। और इसका पर्पस ये था कि 4 और 5 फरवरी को फिर से Twitter स्टॉर्म लगाना है और पूरी दुनिया को ये बताना है कि जो किसान आंदोलन के दौरान इतने सारे लोग मारे गए हैं, 250 लोग लापता हैं, पुलिस की एट्रोसिटीज, मोदी सरकार, फासिज्म, हिंदुत्व, हिंदू फोर्सेस, ये सारे लोगों ने हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी का कत्ल कर दिया है। ये इनका पूरा साजिश का। लेकिन ये पुलिस बता रही है कि जैसे ये greta thunberg को ये सारा जो मामला लीक हुआ, उस वजह से इस लोगों के हाथ पैर जो वो फूल गए, उसके बाद इसको बाकायदा इंप्लीमेंट इन लोगों ने नहीं किया। लेकिन ये जो सेकेंड टूल किट बना, किसने बनाया, कब बनाया, उसके कंटेंट्स क्या-क्या हैं, कब ये अपलोड हुआ, ये सारे के सारे जो सबूत हैं अब दिल्ली पुलिस के पास हैं। कहने का मतलब ये है कि आप कितनी भी होशियारी करें, ये international global campaign against India, against प्रधानमंत्री मोदी, ये अब चलने वाला नहीं है, क्योंकि ये लोग रंगे हाथ पकड़े गए हैं और उधर ये सारे लोग पकड़े जा रहे हैं। तो यहाँ पे जो फ्रस्ट्रेट होकर के गाजीपुर बॉर्डर के पास वो खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाली हालत राकेश टिकैत की हो गई है। अब वो अचानक से वो कह रहे हैं कि भाई फिर से हम दिल्ली घुसेंगे, फिर से हम ये करेंगे। वो चेतावनी दे रहे हैं कि भाई हम फिर से वॉयलेंस करेंगे, इस बार दिल्ली घुसेंगे किस चीज, ट्रैक्टर से नहीं, इस बार अपने औजारों के साथ। जैसे पिछले बार उसने कहा था राकेश टिकैत ने कि अपने अपने डंडे साथ लेकर के जाना, अब ये कह रहे हैं कि भाई ये टूल लेकर के जाएंगे। ये टूल क्या है? इशारे इशारे में बता रहे हैं कि ये डंडे के ऊपर भी कुछ लगा हुआ होता है। मतलब ये रस्सी जल गई लेकिन ऐंठन अभी तक गई नहीं है। ये किसान आंदोलन मर गया है, अब इससे बदबू आ रही है। हिंदुस्तान के लोगों ने इस फर्जी आंदोलन को रिजेक्ट कर दिया है। किसान अब इनके साथ पहले न थे न अब हैं, और अब जो कुछ हो रहा है वो राजनीति हो रही है, और वो भी कैसी राजनीति, तो गंदी राजनीति हो रही है, और जिसके ऊपर हर देशवासियों को नज़र रखनी चाहिए। ये ऐसे सांप हैं जो कहीं भी घुस के इस देश को तबाह बर्बाद करने के लिए डस सकते हैं। हमारी नज़र इन सांपों के ऊपर बनी हुई है। आप देखते रहिए Capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।